अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे मखंडी हलवा। इसके लिए ये मैंने सूजी ली है डेढ़ कप, इसको छान लिया है। ये दो कप दूध के अंदर भिगो के तीन से चार घंटे के लिए रख दूँगी। वो चीनी एक कप डालूँगी, बाकी वो बाद में दिखाती हूँ। ये इसको भिगो के पहले सूजी को अच्छी तरह छान लें, फिर इसको दूध में भिगो के मैंने रख दिया है तीन से चार घंटे के लिए। जब ये भीग जाएगी फिर इसको हम बनाएंगे। ये वीडियो आपने पूरी देखनी है ताकि आपको अच्छे तरीके से पता चल सके। ये मैंने दूध सूजी भीग चुकी है, चीनी एक कप ली है, घी एक कप लिया है, सब्ज़ इलायची पिसी आधी टीस्पून और बादामों को मैंने भिगो के छील लिया है। कढ़ाई में मैं डायरेक्ट चीनी डालूंगी। इसको स्लो आंच पे इसका वो कैरमल सा बनेगा। थोड़ा सा इसके अंदर पानी तीन से चार खाने के चम्मच, क्वार्टर कप वो मैंने ऐड किया। अब इसको इतना पकाना है कि इसका कलर ऐसे लाइट गोल्डन सा हो जाए और चीनी भी मेल्ट हो जाए। अभी थोड़ी थोड़ी उसके अंदर है चीनी, लेकिन मैंने उसके अंदर अब घी ऐड कर दिया है। ये साथ ही मेल्ट हो जाएगा। जब सारी चीज़ें मेल्ट हो जाएंगी, आप कलर इसका देख सकते हैं। अगर इधर कलर डार्क कर दिया फिर वो हल, हलवा भूनते हुए ज़्यादा डार्क हो जाएगा। वो मैंने सूजी दूध वाली डाल दी है इसके अंदर। अब इसको इस तरह भूनना आहिस्ता आहिस्ता। मैंने एक डेढ़ कप सूजी ली थी और एक कप घी और एक कप चीनी डाली है। आप बराबर भी डाल सकते हैं। फिर जब ये हलवा भुन जाए फिर वो आपको घी निकालना पड़ेगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा होता है। इस तरह करके इसको भूनते जाना है स्लो आंच पे ही। ये बहुत ज़्यादा भूनना पड़ेगा। ट्वेंटी फाइव से थर्टी मिनट लगे थे। इस तरह आपने भूनते जाना है। ये स्ट्रक्चर इसका इसी तरह का होता है, ऐसे स्टिकी सा। इसको भूनते जाना है। ये आप देख सकते हैं कलर भी इसका अच्छा हो गया, गोल्डन सा। वो कलर अगर आपने डार्क रखना है तो जब वो कैरमल सा बनाना है आपने उस वक्त थोड़ा सा डार्क कर लेना है, लेकिन इतना बेस्ट रहता है। ये सब्ज़ इलायची मैंने पीसी डाल दी है। आप देख सकते हैं उसका घी थोड़ा थोड़ा सा निकल आया क्योंकि मैंने डेढ़ कप सूजी में एक कप घी डाला था। अब इसको निकालने की भी ज़रूरत नहीं है। ये बहुत ही मज़े का हलवा बनता है। आप इस तरह सर्दियों में बनाएं, इंजॉय करें। मैंने पहले भी बहुत से हलवे सिंपल भी बनाए हैं, बेसन का भी, वो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा भुन चुका है। वो थोड़ा सा घी भी बाहर आ रहा है। अब ये भुन चुका है। अब इसको मैं प्लेटर में निकालूंगी। ये देख सकते हैं आप, इस तरह का इसका स्ट्रक्चर सा होता है, स्टिकी सा।
ये इसको भूनने में ही ज़्यादा टाइम लगता है। ये बड़ा ज़रा आराम से आप बिगनर्स के लिए है कि एहतियात से भुने, फिर ये अच्छा हलवा बनेगा। नॉन स्टिक में बनाएं तो वो ज़्यादा बेस्ट है, लेकिन मैंने इसलिए बनाया इसमें कि वो नज़र भी आए और अच्छा कलर भी पता चले आपको। या आप इसको, मैंने बादामों को छील लिया है, उससे गार्निश करें। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें। ये आप देख सकते हैं इसका कलर कितना गोल्डन आया, आप अपनी मर्ज़ी से इसका कलर रख सकते हैं। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।